परभाव उतने ही ज्यादा अच्छे हमारी स्केन पर परते हैं लेकि क्या आप जानते हैं कि पेट्रोलियम जेली के और भी बहुत सारे प्रभाव हैं चलिए आज जानते हैं उन सारे इस्तेमाल की जाने वाले चीजों के बारे में जिन्हें आप petroleum jelly का इस्तमाल करके अपने चहरे को सुन्दर और radiant बनाने के लिए कर सकते हैं कई लोगों की आम समस्या होती हैं जैसी की कोहनियों का रूखा बन, हाथों का फटना या फिर अपने हाथ पैरों में रूखे बन का एहसास होना इन सारी प्राब्लम से निजात पाने के लिए लोग अपने चहरे पर और अपने हाथ पैरों पर petroleum jelly का प्रयोग करते हैं लेकिन petroleum jelly का प्रयोग यहीं पर समाप्त नहीं होता है अगर आपकी एडिया बहुत ज्यादा फट रही है तो फटी एडियों को अच्छे तरीके से पहले पानी से साफ कर लीजिए और उसके बाद उन पर petroleum jelly लगाए रात को सोते समय ऐसा अगर आप रोजाना करेंगी तो यह आपकी crack heels की दरालों को भर कर आपकी एडियों को soft बनाने में आपकी काफी मदद करेगी इसी के साथ साथ अगर आपको अपनी आपों पर make up करना है तो आप अपनी पलकों पर petroleum jelly लगा सकती है मसकारी की बजाए ऐसा करने से आपकी पलकों में एक काफी अच्छी gloss और shine आती है अगर आपको make up remove करना है और make up remove खतम हो चुका है तो भी आप petroleum jelly का इस्तेमाल करके अपने make up को छुड़ा सकती है नाखुन और नाखुनों के आसपास की skin अगर चमकती नहीं है और आप चाहते हैं कि आपके नाखुन shine करें तो रोजाना petroleum jelly से अपने नाखुनों पर massage करें अगर hot fat रहे हैं होटो पर काला पन है तो रोजाना रात को सोने से पहले होटो पर petroleum jelly जरूर लगाईए तो दोस्तों देखा आपने कितने साले फायदे हैं petroleum jelly के इन्हें जरूर इस्तमाल करें ना केबल सर्दी में बलकी गर्मियों में भी मेरी beauty से related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजिए